अगर आप भी इस तरीके से bengan ki sabji बनाएंगे तो यकीनन आपके घर में हर किसी को पसंद आएगी। बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर कोई इसको खाना पसंद करेगा। एकदम नया तरीका है और बहुत ही शानदार और टेस्टी लगती हैं। तो चलिए फिर हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिए हैं बैंगन। बैंगन मैंने यहाँ पर लंबे वाले लिए हैं, आप गोल वाले बैंगन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से ऊपर का सिरा इसका हटा लीजिए और इसको जो है हमें इस तरीके से काट लेना है। पहले तो इसकी बीच से दो भाग कर लेंगे और उसके बाद हम इसको बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेना है। यहाँ पर हमें इसको बिल्कुल भी छोटे टुकड़े नहीं करने, इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़े रखने हैं। तो बैंगन जो है बहुत जल्दी काले पड़ जाते हैं, इसलिए हमें क्या करना है, इसको थोड़ी देर पानी के अंदर रखना होगा। तो यहाँ पर जितने भी बैंगन आप काटते हैं तो सीधा इसको पानी में डालते जाइए और बैंगन के अंदर कीड़े नहीं हो इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से आप बड़े-बड़े टुकड़े करते जाइए और सीधा इसको पानी में डालते जाइए, जिससे कि बैंगन हमारे काले नहीं पड़ेंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो थोड़ा सा पानी मुझे यहाँ पर कम लग रहा है, मैं थोड़ा पानी और इसके अंदर डाल देती हूँ और इसको साइड में रख देंगे। अब एक दूसरे बाउल में हम यहाँ पर लेते हैं दही। तो मैंने यहाँ पर आधा कप दही ले लिया है। दही खट्टा वाला इस्तेमाल करिए यहाँ पर। और अभी थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और अच्छे से इसको फेंट लीजिए, लम्स फ्री कर लीजिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं दही को हमने अच्छे से यहाँ पर फेंट लिया है। अभी इसके अंदर हम दो चम्मच बेसन डालेंगे। यहाँ पर दो बड़ी चम्मच बेसन डालना है, छोटी चम्मच नहीं डालना है। तो इसको जो है अच्छे से इसको मिक्स कर लेना और पूरी तरीके से इसको भी लम्स फ्री कर लेना है, इसके साथ मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर एक चौथाई चम्मच नमक डाल देते हैं, साथ में एक चौथाई चम्मच यहाँ पर गरम मसाला डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बेसन और सभी मसालों को भी हमने अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर बैंगन जो है उसको मैरिनेट करना है। तो हमें क्या करना है, पहले तो इसका पानी सारा निकाल देना है। तो इस तरीके से बैंगन के अंदर हमने यहाँ पर सारा पानी निकाल दिया है और अच्छे से इसको पूरी तरीके से पानी इसका निकाल कर इसको जो है दही के अंदर डाल देना है। और जो दही और बेसन वाला घोल है इसके अंदर हमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। अगर आपको थोड़ा बेसन कम लगे तो आप थोड़ा सा और डाल सकते हैं। और इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए और 20 मिनट के लिए इसको हमें ढककर ऐसे ही छोड़ देना है, जिससे कि जो बैंगन है उसके अंदर दही की खटास लग जाए और वो काफ़ी टेस्टी हो जाए। अब यहाँ पर एक चॉपर के अंदर यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और थोड़े पके हुए टमाटर हैं और साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च लिए हैं। हरी मिर्च थोड़ी तीखी है इसीलिए मैंने दो ही इस्तेमाल किया है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। साथ में भुनी हुई मूंगफली मैंने यहाँ पर एक टेबलस्पून डाल दी है और अब अच्छे से इसको पीस लीजिए, एकदम से फाइन इसको पीस लेना। अगर आपको थोड़े पानी की ज़रूरत लगे तो आप पानी भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पके हुए एकदम से टमाटर थे तो मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बीस मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर बैंगन जो है पूरी तरीके से मैरिनेट हो चुके हैं, इसके अंदर खटास लग गई होगी। तो अभी हम क्या करेंगे, चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई रख दी है गैस पर और इसके अंदर हम डाल देते हैं तेल। तेल को अच्छा गर्म होने दीजिए। हमें जो है बैंगन को तलना है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसके बाद एक एक करते हुए इसके अंदर जो बैंगन है, बैंगन के टुकड़े हमें इस तरीके से डाल देना और अच्छे से इसको तल लेना है जब तक कि इसका कलर पूरी तरीके से चेंज नहीं हो जाए। और इसको इस तरीके से थोड़ी देर में चलाते रहिए जिससे कि बैंगन चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरीके से बैंगन जो है इसका कलर काफ़ी अच्छे से चेंज हो चुका है और अभी बैंगन अच्छे से तल चुके हैं। तो अभी हम इसको निकाल देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हमने निकाल दिया है और इसी तरीके से हमें सारे के सारे बैंगन को तैयार कर लेना है। अब एक दूसरी कढ़ाई लेंगे, इसके अंदर हमें थोड़ा सा तेल लेना है और अच्छे से इसको गर्म होने देना है। जब ये थोड़ा गर्म हो जाए इसके बाद इसके अंदर थोड़ी सी हींग यानी कि एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर और एक चम्मच छोटी चम्मच जीरा डाल देना है। जब जीरा अच्छे से कुक हो जाए, चटकने लग जाए, उसके बाद हम इसके अंदर जो पेस्ट हमने बनाया था वो इसके अंदर हम डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप चाहें तो इसके अंदर पानी साथ में भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर प्यूरी जब बनाई थी तो इसके अंदर पानी नहीं डाला था। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ, आधा आधा कप जितना, और आवश्यकता लगे तो आप थोड़ा पानी और डाल सकते हैं। अब इसके अंदर एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर मैंने यहाँ पर डाल दी है। अच्छे से इसको मिक्स कीजिए। सब्जी को थोड़ा तीखा रखेंगे तो ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो आप, मैं सजेस्ट करूँगी कि आप सब्जी को थोड़ा सा तीखा रखिएगा। तो इसको ढककर आप छोड़ दीजिए जब तक ये अच्छे से कुक नहीं हो जाता। और आप देख सकते हैं गैस को हमें धीमा रखना है और जब तक ये तेल नहीं छोड़ देता साइड से तब तक हमें इसको अच्छे से कुक करना है। तो एक आध दो बार इसको चलाते भी रहिए बीच से। और आप देख सकते हैं सब्जी ने जो है तेल छोड़ना शुरू कर दिया, ऊपर तेल आना शुरू हो चुका है। तो अभी हम इसके अंदर एक कप फेंटा हुआ दही डाल देंगे। तो यहाँ पर जो दही आप इस्तेमाल करें वो ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो दही को डालने के बाद आप इसको लगातार चलाइए जिससे कि दही जो है हमारा फटे नहीं और काफ़ी अच्छे से हमारी जो ग्रेवी है वो बनकर तैयार हो। साथ में एक कप यहाँ पर हम पानी भी डाल देते हैं और अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमें जो है लगातार इसको चलाते हुए मिक्स कर लेना है। ढककर इसको अच्छे से कुक करेंगे 10 मिनट के लिए। बीच बीच में एक आध बार इसको चलाते भी रहिए और अच्छे से ये जब कुक हो जाए, ग्रेवी अच्छे से उबल जाए, उसके बाद इसके अंदर हम बैंगन डाल देते हैं। तो बैंगन को इस तरीके से हमें इसके अंदर डाल देना है। मैंने सारे के सारे बैंगन को इसके अंदर डाल दिया है। अच्छे से इसको चला लेना है और साथ में हमें यहाँ पर थोड़ा सा नमक भी डाल देना। नमक मैंने यहाँ पर पहले नहीं डाला था तो बाद में डाल रही हूँ। इस तरीके से आप इसके अंदर डाल दीजिए नमक और इसको एक बार अच्छे से चलाइए और ढककर दो से तीन मिनट कुक कीजिए। एक बार अच्छे से और चलाइए इसको।
और इसको बीच बीच में एक आध बार चलाते भी रहिए, जिससे कि हमारे जो सब्ज़ी है वो जले नहीं और गैस को मीडियम रखिए। अब इसको ढककर 10 मिनट के लिए अच्छे से कुक कीजिए। तो आप देख सकती है दोस्तों, ग्रेवी अच्छे से गाढ़ी होने लगी है, सब्ज़ी जो है हमारी काफ़ी अच्छी इसके अंदर खुशबू आने लगी है। अगर आपको थोड़ी थिक चाहिए तो आप इसको और थोड़ा थिक कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इस तरीके की सब्ज़ी इसको रखी है, जिससे कि ये चावल के साथ खाने के लिए काफ़ी परफेक्ट हैं। तो अच्छे से इसको चलाइए और गैस को उसके बाद बंद कर दीजिए। मैंने इसके अंदर गरम मसाला डाल दिया है तो मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच यहाँ पर गरम मसाला डाल दिया है। गैस को बंद कर लेंगे उसके बाद अब जो है इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल दीजिए। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। इसी तरीके की नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो आज का आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा और साथ में एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। थोड़ा सा मैं इसको पुदीने की पत्ती से इसको गार्निश कर रही हूँ। तो इसी तरीके की और भी नई नई रेसिपीज़ मैं आपके लिए हमेशा लाती रहती हूँ। तो आप इसको खाइए, एक बार बनाइए और यकीनन ये आपको बहुत ही पसंद आएगी। जय श्री कृष्णा।